Hello everyone, welcome back to knowledge review classes. चलिए 37 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो पहली बार जुड़े हैं चैनल पर, उनको मैं बता दूं। देखिए, आपकी जो जीएस की क्लासेस है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। आप प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा। और ये क्लासेस जीएस की पहली जो सब्जेक्ट्स है वो physics है, जिसको मैं पहले स्टार्ट कर रहा हूँ। और ये क्लासेस है आपकी UPSSSC PET, ठीक है, 2023 की क्लास। और हमारा टारगेट है कि हम 90 प्लस मार्क्स लाएंगे। और हम पढ़ेंगे कैसे, हम कॉन्सेप्ट को भी देखेंगे, साथ साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देखेंगे जो हमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ताकि हमारे कॉन्सेप्ट भी तैयार रहे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को तैयार करना ही करना है। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है वो देखते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। निम्नलिखित में से, और देखिए 37 नंबर से स्टार्ट किया हूँ, इससे पहले ऑलरेडी क्वेश्चन करा दिया हूँ, ठीक है, 36 तक हो गया है। तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प क्लास सेकंड लीवर का उदाहरण है? देखिए, क्लास सेकंड का लीवर का उदाहरण कौन है? व्हीलबैरो है, फोरशेप है, टोंग्स है, नाइफ है। अब आपको पता होना चाहिए क्लास सेकंड का लीवर यानी उत्तोलक की बात कर रहा है, द्वितीय वर्ग का उत्तोलक। तो यहाँ पर आपको तीन चीज़ें चीज़ें आपको जाननी चाहिए। वो तीनों चीज़ें क्या हैं? पहला फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्लास का उत्तोलक। ये तीन टाइप के जो लीवर होते हैं इनके बारे में हम जानेंगे, उसके बाद इस क्वेश्चन पर वापस आएंगे। चलिए आइए पहले जान लेते हैं कॉन्सेप्ट। देखिए, पहले क्लास का देखिए उत्तोलक ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। तो हम पहले सबसे डिस्कस करेंगे फर्स्ट क्लास लीवर के बारे में, यानी प्रथम वर्ग का उत्तोलक। इसमें होता क्या है, ये देखिए जो लोड है इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करूंगा। देखो देखिए मैं यहाँ बता देता हूँ, कुछ चीज़ें मैं यहाँ हटा देता हूँ ताकि आपको डाउट ना हो, ठीक है। और ये देखिए, खैर छोड़िए, इसको हमें हटाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आपको मैं समझा ही दे रहा हूँ यहाँ पर। तो मैं क्या बताना चाह रहा हूँ वो सुन लीजिए। ये जो लोड है ना, इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे डब्लू से, और जो फोर्स है इसको रिप्रेजेंट करेंगे एफर्ट से, यानी ए से, ठीक है, याद रखिएगा। अब इसी को लेकर मैं सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करूंगा, ठीक है। देखिए, पहले उत्तोलक में क्या किया है कि फलक्रम बीच में है, लोड इधर है, यानी अब वेट आपका एक साइड हो गया, बीच में फलक्रम हो गया, एक साइड हो गया एफर्ट्स, एफर्ट्स, ये फोर्स है, इसको एफर्ट में कर रहा हूँ, ठीक है, याद रखिएगा, ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। अब ये एक साइड इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको याद करने में कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, ठीक है। तो इस टाइप के उत्तोलक में होता क्या है कि आप एक साइड से एफर्ट लगाते हैं, बीच में फलक्रम होता है, एक साइड आपका लोड होता है। अब इसका एग्जाम्पल क्या है आप आपको मैं बता दूं। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल आपको देखने को दिख रहा है, लेकिन मैं आपको जो एग्जाम्पल बता रहा हूँ आप भी समझ जाएंगे। ये हथौड़ी देखे हैं ना, ये देखिए कील को उखाड़ रहा है, कील को उखाड़ रहा है तो मतलब यहाँ ये देख रहे हैं, यहाँ पर क्या लगा रहा है अपना आप एफर्ट, ई एफर्ट लगा रहा है, और ये आपका फलक्रम का काम कर रहा है, ठीक है, ये आपका फलक्रम कर रहा है, और ये जो आपका लोड का काम, लोड यानी वेट का काम कर रहा है। तो ये आपको देखने का मिलेगा कहाँ, आपको बता दूं। देखिए, आप अगर कहीं घर बन रहा हो आपके आसपास, या आपका भी घर बना होगा तो आपकी सीलिंग हुई होगी या पिलर ढला होगा, तो उसको चारों तरफ से पटरे से पहले कवर कर देते हैं, उस पटरे में किल्ली मारते हैं, ठीक है, किल्ली ठोकते हैं। लेकिन जब वो पटरा वापस निकालते हैं, ठीक है, ढलैया में से पटरा निकालते हैं तो उस पटरे में किल्ली लगी होती है और इस ये जगह जगह जो किल्ली होती है ना, ये जो किल्ली है आपकी, इसको निकालने के लिए, समझ रहे हैं, ये जो किल्ली है इसको निकालने के लिए करते क्या है मैं बता दूं, तो एक औजार होता है कुछ इस तरह का होता है, ठीक है, और कुछ इस तरह का होता है, ठीक, और जिसमें जिसमें करते क्या है, यहाँ पर किल्ली फंसाएंगे और यहाँ पर ये मालूम है, ये देख रहे हैं, यहाँ पर किल्ली फंसाएंगे और यहाँ से इसको फिर ऐसे खींचेंगे। जब ऐसे खींचेंगे तो एक चीज़ मैं बता दूँ, ऐसे जब नीचे लगाएंगे फोर्स, और ये आपका काम कर जाएगा फलक्रम का, और ये कर जाएगा एफर्ट का, और ये जो किल्ली है, किल्लू को निकालने में कौन सा काम करेगा, ये आपका वेट का, वेट यानी लोड का। तो यही एग्जाम्पल यहाँ पर दिया है कॉल। अब आपकी बात, आपको पिलास की बात करूँ, पिलास देखिए एक चीज़ में ध्यान से देखिएगा, पिलास की बात करूँ, पिलास कुछ इस तरह बना होता है, ठीक है, कुछ इस तरह और कुछ इस तरह, ठीक है। अब इस पिलास को बहुत ध्यान से देखिएगा, इस पिलास में क्या मैं बताना चाहता हूँ। अब हम इस पिलास को यहाँ से दबाते हैं, एफर्ट लगाते हैं, दोनों साइड से पकड़ के दबाएंगे। ज़्यादातर आपके पास अगर इलेक्ट्रिक का काम होते हुए देखा होगा बहुत सारे बच्चे, तो ये आपका फलक्रम का काम करेगा। और ये जो है यहाँ पर मान ले कोई तार है या फिर ये कोई चीज़ है, ये हो गया आपका वेट, ठीक। तो ये एग्जाम्पल हो गया दूसरा फर्स्ट क्लास लीवर का। अब फर्स्ट क्लास लीवर में एक चीज़ और मैं बताऊंगा, पहले बेसिक बेसिक चीज़ें मैं बता दूं क्योंकि बहुत चीज़ें बतानी है आपको। देखिए दूसरे क्लास का लीवर क्या होता है ये जान लीजिए। देखिए जो दूसरे क्लास का लीवर क्या होता है, इसमें फलक्रम एक साइड आ जाता है। अब इसमें क्या था कि पहले वेट था, फिर फलक्रम था, फिर एफर्ट था। अब इसमें क्या होगा, फलक्रम आपकी एकदम लेफ्ट साइड में आ जाएगा, बीच में आपका वेट आ जाएगा और साइड में आपका एफर्ट रहेगा ही रहेगा, ठीक। इस तरह का फलक्रम है, ठीक है, आपको देखने को मिल रहा है। अब इसमें होता है क्या, फलक्रम ये है आपका, यहाँ ये लोड है जिसको वेट भी बोलते हैं, और ये देखिए फोर्स, इसको बोलेंगे एफर्ट्स। इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, आइए आपको मैं बता दूं। देखिए आपके पास दो एग्जाम्पल देखने को मिल रहे हैं, एक है व्हील बैरो। व्हील बैरो क्या है, जो कूड़ा उठाने वाली गाड़ी है ना, जगह जगह देखते हैं खड़ी कर देते हैं, उसमें कूड़ा भरते हैं, फिर उठाते हैं हाथ से, ऊपर की घिसते हैं, फिर आगे बढ़ जाते हैं। और ये पहिया लगा होता है, पहिया देख रहे हैं, ये पहिया जो है यहाँ इसको ये काम करता है फलक्रम का, ठीक है। और ये जो आपका बॉक्स देख रहे हैं ये आपका करेगा वेट का, वेट यानी लोड, इस पर आप जो चीज़ रख रहे हैं। और हम नीचे से जब इसको एफर्ट देते हैं, नीचे से उठाते हैं हाथ से, ठीक है, ये बालक क्या करता है, हाथ से इसको पकड़ के उठा रहा है, ठीक। तो ये जब ऊपर उठाएगा बालक तो यही हो गया व्हील बैरो। अब इसी तरह ये एग्जाम्पल, एग्जाम्पल आपको नेट नट क्रैकर की बात कर ले। नट क्रैकर देखें होता क्या है कि ये देख रहे हैं, ये कुछ देख रहे हैं यहाँ पर फिगर, तो यहाँ से हम इसको दबाएंगे, ठीक है, और बीच में अपना लोड रखेंगे, यानी अपना अखरोट रख दिए बीच में, बीच में अखरोट रख दिया और फिर इसको हम यहाँ से प्रेस किया, और ये देखिए हिंज होता है यहाँ पर, ताकि ये दोनों पार्ट्स निकले ना, इसी को पाइवोटेड बोलते हैं।
ठीक है, फलक्रम इसको कहीं कहीं बोलते हैं, तो फलक्रम है ये। और अब यहाँ लोड है, अब ये लोड यानी वेट को रख दिया, अब फिर इसको दबा दिए, नट क्रैक हो गया। अब इसी तरह आपका एग्जाम्पल है जूस निकालने वाला जो बोलते हैं ना, आपका जो ये बोलते हैं नींबू निचोड़ने वाली मशीन। नींबू निचोड़ने वाली मशीन कैसी है, कुछ इस तरह होती है, आपको मैं बता दूं। देखिए याद रखिएगा अगर जो लोग नहीं जानते, ठीक है, कुछ इस तरह होती है। आप करते क्या है नींबू निचोड़ने वाले कि बीच में यहाँ आपको रख देंगे, क्या रख देंगे यहाँ पर, देखिए यहाँ पर रख देंगे आपका नींबू है, यहाँ पर ये नींबू है, और यहाँ से आपको लगाएंगे एफर्ट्स, ये दोनों साइड से क्या लग रहा है, एफर्ट लग रहा है। और ये जो पॉइंट्स है ना, ये होगा आपका हिंज या पाइवोटेड या फलक्रम, इसको फलक्रम बोलेंगे, जहाँ से ज्वाइंट होगा। अब इसको जब दबाएंगे तो निचोड़ के अब बूंद बूंद क्या गिरने लगेगा, नींबू का रस गिरने लगा। यही एग्जाम्पल है आपका सेकंड क्लास का लीवर का। हाँ, अब तीसरे क्लास में आते हैं, क्योंकि तीसरा भी बताना आवश्यक है। पहले में हमने तो ऑलरेडी बता दिया, अब तीसरे में सुनिए क्या है। अब तीसरे में आपका फलक्रम तो ऑलरेडी एक साइड हो गया, लेफ्ट साइड हो गया फलक्रम, यानी बाएं साइड फलक्रम आ गया। आपका जो लोड बीच में लग रहा था वो लोड एक साइड आ जाएगा, मतलब पूरी तरह दाहिने चला जाएगा, ठीक है। आपका, आपके बीच में एफर्ट आ जाएगा और ठीक है, लास्ट में आपका वेट आ जाएगा, लोड जिसको बोलते हैं। अब इसका एग्जाम्पल क्या है आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर, देखिए इसका एग्जाम्पल आप देख लीजिए, आपके सामने दिख रहा है। और ये एग्जाम्पल है आपके हाथ, आपका हाथ पूरा देखिए, अपने हाथ को थोड़ा देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये है आपकी भुजा ऊपर वाला पोर्शन, और ये है केहुनी। ये केहुनी देख रहे हैं ना, बोलते हैं ना केहुनी से मारेंगे तो ये केहुनी है जिसको बोला जाता है। और इस, ये काम करेगा आपका फलक्रम का, और जो आपका पंजा आगे की हथेली है ये, ये इस पर आपका वेट उठाने का काम करेगा। कैसे? आप जिम गए, आप जिम कहें कि हम डंबल मारेंगे, आप कहेंगे कि नहीं हम आज डंबल मारेंगे, तो डंबल उठाया आपने, जैसे डंबल उठाएंगे तो ये पचकने लगेगा, बढ़ने लगेगा, पचकने लगेगा, बढ़ने लगेगा। समझ रहे हैं ना मैं क्या बता रहा हूँ? तो ये आपका एफर्ट का काम कर रहा है। क्या कर रहा है ये? एफर्ट का काम कर रहा है, ये एफर्ट लगा रहा है और ये फलक्रम इसको सपोर्ट कर रहा है, और यहाँ से वेट है, ये वेट नीचे का काम कर रहा है। इसी तरह आपके पास शुगर टोंग्स की बात कर रहा है, शुगर टोंग्स बोलिए या शुगर को उठाने वाली मशीन या चिमटा, ठेठ भाषा में सुन लीजिए कि आपके घर चिमटा होगा। अरे चिमटा आप नहीं देखे होंगे कहीं, बा-, चोखा बाटी खाए होंगे, बाटी कहीं देखें आग पर सेकी जाती है तो जिससे उठाई जाती है वो है चिमटा, ठीक है। ध्यान से देखिए करते क्या है, कुछ इस तरह का होता है, मुड़ा होता है। अब इसको इधर से दबाते हैं, दोनों ओर से जब दबाएंगे तो एफर्ट का काम करेगा, और ये हो जाएगा आपका फलक्रम का, और ये हो जाएगा आपका वेट, यहाँ वेट बीच में हो जाएगा। देखिए यहाँ पर कुछ दिख रहा है, आपका शुगर का क्यूब उठाया हुआ दिख रहा है, और ये दबाए, यहाँ से हमने एफर्ट लगाया ऊपर से, देख रहे हैं ये दोनों एफर्ट लग रहा है और ये फलक्रम का काम कर रहा है, ठीक। शुगर टंग्स समझ में आ गया। और भी एग्जाम्पल है, देखिए और भी एग्जाम्पल है, आप देख सकते हैं। अगर झाड़ू में पूछूं, आपको मैं पूछूं झाड़ू किसका एग्जाम्पल है, तो आप खुद दिमाग लगाएंगे, कहेंगे सर झाड़ू तो आप सही बता रहे हैं सर, झाड़ू झाड़ू कुछ इस तरह होता है। हाँ, अब झाड़ू इसी तरह होता है ना, मान लीजिए झाड़ू है आपके पास, ठीक है। अब ये झाड़ू मैं लिया हूँ और इस झाड़ू को आपके पास ये झाड़ू है, ठीक। इस झाड़ू में हम कैसे बताएंगे कि कौन सा उत्तोलक है, प्रथम वर्ग का है, द्वितीय वर्ग का है, तृतीय वर्ग का। तो आप ध्यान से देखिएगा इसमें। और ये जो आपका काम क्या करेगा, ये आपका जब पकड़ेंगे हाथ से, मान लें आप इसको ऐसे पकड़ रहे हैं, ठीक है, हथेली से पकड़े आपने, तो ये आपका काम करेगा किसका, फलक्रम का। और आप पकड़ने के बाद जब फोर्स लगा, जब लगाएंगे तो कहाँ लगाएंगे, आपको मैं बता दूँ, यहीं लगाएंगे। अब यहाँ जो लगा रहे हैं ये एफर्ट हो गया, और नीचे वाला काम क्या करेगा, आपका वेट का काम करेगा, ठीक है, तीसरे क्लास में आता है। इसी तरह और भी एग्जाम्पल है जो आप देख सकते हैं। चलिए, और इसमें कुछ चीज़ें और है जो मैं बता दूं। अगर इसका पूछा जाए कि यांत्रिक लाभ क्या होता है, क्वेश्चन कहीं कहीं ये भी पूछा जाता है कि प्रथम वर्ग के उत्तोलक का यांत्रिक लाभ होता है, यानी इसको इंग्लिश में बोलते हैं मैकेनिकल एडवांटेज। तो इसका यांत्रिक लाभ क्या होता है मैं बता दूं, देखिए ध्यान से सुनिएगा आप लोग। तो जो मैकेनिकल एडवांटेज होता है ग्रेटर देन वन होता है, मैकेनिकल एडवांटेज इक्वल टू वन होता है, मैकेनिकल एडवांटेज जो फर्स्ट क्लास का लीवर उसके लिए बता लेस देन वन होता है। यानी आपसे कोई भी पूछे कि प्रथम वर्ग का उत्तोलक का यांत्रिक लाभ क्या होता है, आप कहेंगे एक से ज़्यादा होता है, एक से एक से कम भी हो सकता है या एक के बराबर भी हो सकता है। समझ गए आप। इसी तरह सेकंड वाले में पूछेगा कोई तो आप कहेंगे सर मैकेनिकल एडवांटेज इसका हमेशा एक से ज़्यादा होगा, सेकंड क्लास का है ना तो इसमें ज़्यादा होगा, ठीक है। तीसरे में क्या होगा, अब जब दूसरे में ज़्यादा तो ऑब्वियस सी बात है तीसरे में कमी होगा, लेस देन वन होगा मैकेनिकल एडवांटेज। अब एक चीज़ और पूछा जाता है कहीं कहीं, देखिए शॉर्ट फॉर्म में याद कर लीजिए, याद रखिएगा। सबसे पहले क्या आएगा आपका, सबसे पहले वेट आएगा पहले वाले में, उसके बाद फलक्रम आएगा, उसके बाद एफर्ट आएगा। दूसरे वाले में क्या आएगा, सबसे पहले फलक्रम आएगा। अब दूसरे वाले में फलक्रम साइड हो जाता है, अब आपका जो लोड है बीच में आ जाता है, आपका लोड बीच में आ गया, एफर्ट तो एक साइड है ही है, ठीक है, एफर्ट एक साइड है ही है। अब ये दो कंडीशंस आपको समझ में आ गई, यानी सबसे पहले वेट पहले पोजीशन पर था, फिर वेट कहाँ गया, बीच में गया, अब वेट कहाँ गया, आपके लास्ट में चला जाएगा, ठीक है। केवल वेट को याद करेंगे ना, पहले में पहले पोजीशन पर होगा वेट और दूसरे में दूसरे पोजीशन पर होगा, तीसरे में कहाँ जाता है ये देखिए फलक्रम, और ये हो जाएगा एफर्ट्स और इसके बाद आएगा लोड। ये ट्रिक्स है याद करने की, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है कि आपका जो लोड यानी जो वेट लग रहा है तीसरे क्लास के लीवर में कहाँ पर होता है, बीच में होता है या प्रथम पर होता है या लास्ट में होता है या इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद करना क्या है कि पहले क्लास का लीवर है यानी प्रथम वर्ग का उत्तोलक है, तो जो लीवर होगा जो पहला जो वेट होगा पहले पोजीशन पर होगा, ठीक, दूसरे में क्या है, दूसरे पोजीशन पर जाएगा, तीसरे में तीसरे पोजीशन पर आपका वेट शिफ्ट करेगा, ठीक, समझ गए। और हम आशा करते हैं कि मेरे द्वारा जो चीज़ें बताई गई वो समझ में आ गई है। समझ में आ गई तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि हाँ सर समझ में आ गई। अब चलिए क्वेश्चन पर चलते हैं, इससे पूछे गए क्वेश्चन पर क्या पूछा है क्वेश्चन, आइए देखिए ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या पूछा था इसमें, क्योंकि आपको क्वेश्चन बताना भी है ना। तो चलिए, पूछा था कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प क्लास सेकेंड लीवर का उदाहरण है। अब क्लास सेकेंड का लीवर क्या है, मैंने बताया ना व्हीलबैरो। आप तुरंत टिक मारेंगे सर व्हीलबैरो है, क्यों है, क्योंकि एफर्ट्स एक साइड हो गया, बीच में आपका क्या हो गया, लोड हो गया, वेट हो गया, और फलक्रम एक साइड हो गया। द्वितीय क्लास में दूसरे नंबर पर वेट आ गया, ठीक। अब फोर्सेप क्या होता है, टोंग्स क्या होता है, वो सरसी बोलते हैं, उसको भी देख सकते हैं। इसका हम आगे एग्जाम्पल भी देखेंगे क्योंकि अभी और भी क्वेश्चन करने हैं तो उसको हम देखेंगे। चलिए ये चीज़ें समझ में आ गई। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अब देखिए क्वेश्चन और आ गया। देखिए नींबू निचोड़ने निच, देखिए नींबू निचोड़ने की मशीन है। देखिए ये याद, ये निचोड़ने की बात लिखा है, थोड़ा गलत हो गया टाइपिंग में कर दिया है, कोई बात नहीं। नींबू निचोड़ने की मशीन डैश डैश है, कौन सा प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है, द्वितीय श्रेणी का है, तृतीय श्रेणी का, या इनमें से कोई नहीं। हमने अभी आपको बताया कि प्रथम श्रेणी में क्या होगा कि आपका जो, देखिए प्रथम श्रेणी में हमने क्या बताया कि आपका क्या होगा, याद रखिएगा प्रथम श्रेणी में हमने यही बताया कि जो एफर्ट्स है, ठीक है, एफर्ट्स एक साइड होगा, फिर आपका फलक्रम होगा, फिर आपका लोड होगा, ठीक है। या फिर ऐसे भी कर सकते हैं, लोड एक साइड कर सकते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह ऐसे भी कर सकते हैं। पहले आपका वेट होगा, फिर फलक्रम होगा, फिर आपका एफर्ट होगा। द्वितीय में क्या होगा, पहले फलक्रम होगा, फिर आपका वेट होगा, फिर एफर्ट होगा। तीसरे में क्या होगा, फलक्रम पहले ही होगा, फिर एफर्ट होगा, वेट लास्ट में होगा, ठीक। ये कौन सा आ गया, तृतीय उत्तोलक। तो नींबू निचोड़ने की जो मशीन है आपका द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक है, याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु का भार उसे उस न्यूनतम, ठीक है, किसी वस्तु का भार उस समय न्यूनतम होता है, उस समय की बात, उस समय न्यूनतम होता है जब उसे रखा जाए। कब रखा जाए? किसी वस्तु का भार न्यूनतम कब होगा? जब उसे पृथ्वी के केंद्र पर रखा जाए। कहाँ पर रखा जाए? पृथ्वी के केंद्र पर। और ये देखिए नॉर्थ पोल पर ज़्यादा होगा, और ये देखिए नॉर्थ पोल है, और ये देखिए साउथ पोल है, और ये देखिए इक्वेटर है, विषुवत रेखा, और केंद्र क्या होगा? बीच में होगा कहीं केंद्र। ये होगा इसका केंद्र, जहाँ इसको रखेंगे तो भार सबसे कम होगा पृथ्वी का, ठीक है। डी ऑप्शन सही है। चलिए अगले आप क्वेश्चन पर चलते हैं, क्या पूछ रहा है? जी का मान न्यूनतम होता है। देखिए जी का मान न्यूनतम कहाँ होगा आपको बताइए, और उत्तरी ध्रुव पर होगा या दक्षिणी ध्रुव पर होगा या विषुवत रेखा पर होगा? आपको अभी मैं फिगर दिखाया था, देखिए इस फिगर को देख के ध्यान से बताइए कि जी का मान न्यूनतम कहाँ होगा। इस फिगर में देखिए, अब जी का मान आप देखेंगे, कहेंगे सर जो नॉर्थ पोल है वहाँ पे ज़्यादा होगा, साउथ पोल पर भी ज़्यादा होगा। सर न्यूनतम जी का मान इक्वेटर पर ही हो सकता है, आप यही कहेंगे। क्या कहेंगे आप? कहेंगे सर इक्वेटर पर ही मिनिमम जी का मान होगा, ठीक है।
तो चलिए आइए यहाँ पर देखिए कौन से, देखिए सी ऑप्शन सही है। देखिए जी का मान क्या होगा, जगह जगह पर बदलता रहता है, ये भी जान जाइएगा, हर जगह जी का मान सेम नहीं होता। यानी गुरुत्वाकर्षण जी क्या है, गुरुत्वाकर्षण त्वरण है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बोलते हैं, हर जगह बदलता रहता है। तो सी ऑप्शन इसका सही है, विषुवत रेखा पर जी का मान न्यूनतम होता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। यदि यम द्रव्यमान का एक प्रोटॉन प्रकाश के वेग के साथ गति कर रहा है तो इसका द्रव्यमान होगा। अगर कोई यम द्रव्यमान का कोई प्रोटॉन है, प्रकाश के वेग से अगर गति कर रहा है तो इसका द्रव्यमान कितना होगा, अपरिवर्तित होगा, अधिक परंतु सीमित होगा, शून्य होगा या फिर असीमित होगा। देखिए असीमित होगा, याद रखिएगा। चलिए इकतालीस का सी ऑप्शन सही है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। बयालीसवां क्या बोल रहा है, ध्यान से सुनिएगा। डायनामो ऊर्जा परिवर्तित करता है। अब डायनामो की बात किया जाए तो डायनामो ऊर्जा परिवर्तित करता है, किस लिए करता है ये भी जानते हैं। देखिए डायनामो की अगर मैं बात करूँ तो बहुत ध्यान से सुनिएगा। डायनामो ऊर्जा परिवर्तित करता है, किस लिए करता है ये ध्यान से सुनिएगा। चलिए जो डायनामो ऊर्जा परिवर्तित करता है किस, डायनामो का काम क्या है, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक एनर्जी जनरेट करना। लेकिन कैसे करेगा, करता क्या है, यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में करता है, यानी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इस चीज़ को बहुत ध्यान से देखिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने के लिए डैश डैश का प्रयोग किया जाता है, डायनामो। डायनामो का काम क्या है भाई, मैकेनिकल एनर्जी को क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है, ये काम है। और माइक्रोफोन क्या करता है, जो साउंड्स एनर्जी होता है उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। विद्युत मोटर का काम क्या है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को क्या करता है, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। बैटरी क्या करता है आपको, केमिकल एनर्जी को क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। समझ में आ गया, क्योंकि इनमें से कोई भी क्वेश्चन पूछ देगा आपको आना चाहिए। तो इसका आंसर क्या था, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन करता है, डायनामो करता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? रासायनिक ऊर्जा आ गया आप ना, देखो रासायनिक ऊर्जा को संचालन सेल द्वारा किया जाता है, याद रखिएगा, संचालक संचालय से सेल के द्वारा किया जाता है। चौवालीस का जो ऑप्शन है आपका याद रखिएगा कौन सा सही है, डी ऑप्शन सही है, और जिसको आपको याद करना होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पाते हैं जो आपके सामने आने वाला है। देखिए नदी का बहता हुआ जल किस प्रकार का ऊर्जा संवहन करता है? नदी में जो जल बहता है वो किस प्रकार की ऊर्जा होती है? देखिए जब पानी बहता है उसमें गति होती है, जब जो कोई चीज़ चल रही है तो उसमें गति होती है, यानी गतिज ऊर्जा होती है उसमें, याद रखिएगा, ठीक है। और विद्युत ऊर्जा तो आप समझते हैं क्या होती है, ग्रेविटेशनल के बारे में जानते हैं। स्थितिज ऊर्जा मतलब पोटेंशियल एनर्जी की बात कर रहा है, ठीक है। अब गतिज ऊर्जा होगा इसका आंसर, याद रखिएगा डी है 45। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्या बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा, इलेक्ट्रिक मोटर, अभी मैंने क्या बताया, इलेक्ट्रिक मोटर का काम क्या है कि इलेक्ट्रिक एनर्जी को क्या करता है, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, यानी विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करने का काम इलेक्ट्रिक मोटर करता है। देखिए इलेक्ट्रिक जनरेटर का क्या काम है, जनरेटर क्या करता है भाई, जनरेटर का काम क्या है कि मैकेनिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट करता है with with the help of dynamo. Dynamo इसमें लगा होता है जिसको रोटेट होता है, जिसमें डायनामो काम करता है, ठीक है। ट्रांसफार्मर क्या step up step down voltage करता है, ठीक है। चलिए तो 46 का ए ऑप्शन सही है, याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पाते हैं। प्रकाश के पथ में एक डैश डैश वस्तु के आने पर छाया का निर्माण होता है। देखिए प्रकाश के पथ में कोई अगर ऑब्जेक्ट आ जाएगा तो उसका अपार, जैसे कोई ऑब्जेक्ट आ जाएगा तो छाया का निर्माण कब होगा? कोई ऑब्जेक्ट आएगा अगर वो पारदर्शी है मतलब ट्रांसपेरेंट है तो छाया का निर्माण नहीं होगा, इंटेंसिटी बस कम हो जाएगी थोड़ी बहुत, ठीक है, तो ये नहीं हो सकता। लेकिन अपारदर्शी, अपारदर्शी को बोलते ओपेक बोलते हैं, ओपेक बॉडी मतलब अपारदर्शी, जिसको आप रख दिए तो प्रकाश इसमें तो नहीं आ जाएगा, हाँ इसका इमेज पीछे जरूर बनेगा, तो यही बोल रहा है, यानी डी ऑप्शन सही है। प्रकाश के पथ में एक अपारदर्शी वस्तु के आने पर छाया का निर्माण होता है, तो 47 का डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाशीय सूक्ष्मदर्शी यानी लाइट माइक्रोस्कोप में किसके लिए तेल निमंजन का प्रयोग किया जाता है? तेल निमंजन का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? देखिए सूक्ष्मदर्शी की विभक्त शक्ति को बढ़ाने के लिए, याद रखिएगा सूक्ष्मदर्शी की विभक्त शक्ति को बढ़ाने के लिए किया जाता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, मोटर गाड़ियों में साइड की जो मोटर गाड़ियों में साइड की वस्तुओं को देखने के लिए प्रयुक्त दर्पण होता है, याद रखिएगा। जो मोटर गाड़ियों में साइड में जो मिरर होता है वो कौन सा होता है आपको बताना है। देखिए जो साइड में जो मिरर होता है कन्वेक्स मिरर होता है, याद रखिएगा क्या होता है, कन्वेक्स मिरर यानी उत्तल दर्पण होता है। अगर आप नहीं जानते हैं तो इसको जानना बहुत आवश्यक है, जान जाइएगा, क्योंकि इसी में होता क्या है मैं बता दूं आपको कि आप बाहर चीज़ें बहुत बड़ी-बड़ी होती उसको हमें छोटी चीज़ों में देखना है, यानी हम चाहते हैं कि वो बाहर की सारी चीज़ें किसी एक चीज़ में समा जाए, तो इसीलिए उत्तल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें जो चीज़ें हैं रेज है कन्वर्जिंग का काम करती है, यानी इस छोटे में सारे जो पीछे से बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ उनका फिगर आपको देखने को मिलता है, एक छोटा सा चित्र बनता है, किसके द्वारा, उत्तल दर्पण के द्वारा, इसीलिए साइड में लगी रहती हैं, ठीक है, और इसका कोई और बात नहीं है, समझ गए आप लोग। चलिए 49 का ए ऑप्शन आपका सही है। अब आगे हम बात करेंगे, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात ये भी बता दूं, उत्तल दर्पण में इमेज कैसा बनता है ये भी जानना चाहिए, ठीक है। और इसमें प्रतिबिंब क्या है, इमेजिनरी बनता है और सीधा बनता है और वस्तु से छोटा बनता है। उत्तल दर्पण में आभासी बनेगा, आभासी मतलब इमेजिनरी, इमेजिनरी होगा और सीधा होगा, ठीक है, सीधा बनेगा और वस्तु से छोटा बनेगा, ठीक है। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक। उत्तल दर्पण जिसको इंग्लिश में बोलते हैं कन्वेक्स मिरर, याद रखिएगा। और ये करता क्या है, कन्वर्जन का काम करता है, कन्वर्जिंग द रे, रे को एकदम छोटा करता है ताकि किसी एक बिंदु पर फोकस करे, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए उनचास का ये ऑप्शन सही है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, प्राथमिक रंग है। देखिए प्राथमिक रंग में तीन होते हैं, लाल, हरा, नीला, यानी डी ऑप्शन आपका सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं, मुख्य रंग कौन कौन से हैं। देखिए मुख्य रंग की अगर बात किया जाए, लाल, हरा, नीला, सी ऑप्शन सही है आपका, लाल, हरा, नीला। यहाँ पर आपको बताया था ना मैंने, देखिए लाल, हरा, नीला, तो सेम क्वेश्चन यहाँ पे आ गया, लाल, हरा, नीला, यानी आपका ऑप्शन कौन सा है, सी सही है, याद रखिएगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष संबंधित है। निकट दृष्टि दोष को इंग्लिश में बोलते हैं नियर साइटनेस। इसमें होता क्या है निकट दृष्टि दोष में कि दूर की वस्तुएं हमें दिखाई नहीं देती, ठीक है, निकट की वस्तुओं का नहीं देखा, दूर की वस्तुओं का न दिखना ही निकट दृष्टि दोष है, क्योंकि निकट है तो दूर की नहीं दिखाई देंगी और दूर दृष्टि है तो निकट की वस्तुएं नहीं दिखाई देंगी। होता क्या है ये भी जान लीजिए। ये आपकी रेटिना है, ठीक है, और ये लेंस है आपका, ठीक। अब ध्यान से देखिएगा जो मैं बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। अब होता क्या है कि अगर चीज़ें सही है, जो प्रकाश आया यहाँ से तो आपकी रेटिना पर बना, चीज़ें आपको सही से दिखाई दी, लेकिन कभी-कभी होता क्या है, चीज़ को समझिएगा जो मैं बताना चाहता हूँ। कभी-कभी कहता आई बॉल्स, जो आपकी जो आई आँख की जो रेटिना है वो बढ़ जाती है, तो आपका प्रकाश ये लेंस से पास तो करता है लेकिन यहीं रह जाता है, ये कार्निया पर यहाँ पर नहीं बन पाता, जिसके वजह से आपको दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती, ठीक है। और इसी चीज़ को दूर करने के लिए हम अवतल लेंस यूज करते हैं, कनकेव लेंस यूज किया जाता है, ताकि हमें चीज़ों को जो प्रकाश की जो रे होती है उसको फैलाने का काम करे। अवतल लेंस का काम कुछ, अवतल लेंस कुछ इस तरह होता है, ये रे आती तो है लेकिन ये फैलाने का काम करती है, ठीक है, चीज़ों को फैलाने का, जो रे आती है वो फैल जाती है। तो इसीलिए समझ गए आप मैं क्या बताना चाह रहा था, ठीक है। चलिए निकट दृष्टि दोष के लिए दूर की वस्तु का न दिखना, बी ऑप्शन सही है। आइए अगले क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से किसे निकट दृष्टि दोष के रूप में जाना जाता है? निकट दृष्टि में मायोपिया कहते हैं, मायोपिया मतलब निकट दृष्टि दोष के लिए जाना जाता है। तिरपन का ऑप्शन सी आपका सही है, याद रखिएगा, भूलिएगा मत। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। जो अगला क्वेश्चन है आपका कौन सा है, इनमें से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप दर्पण से कितनी दूरी पर खड़े हैं, आपका प्रतिबिंब सीधा दिखाई पड़ता है, यह कौन सा दर्पण हो सकता है? देखिए समतल भी हो सकता है, उत्तल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो चौहत्तर का ए है ऑप्शन सही, याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। रेटिना पर नेत्र द्वारा निर्मित प्रतिबिंब होता है। आपके रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है यानी इमेज बनता है वो कैसा होता है? वास्तविक होता है, उल्टा होता है, आभासी होता है। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही आपको ये बताना है। देखिए आप जब आप इसको देखेंगे ना तब समझेंगे कि कैसा बनता है। देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, हमेशा रेटिना पर जो इमेज बनेगा वास्तविक बनेगा, हमेशा दिमाग में बैठा लीजिएगा, और वास्तविक बनेगा और छोटा बनेगा और उल्टा बनेगा, याद रखिएगा। छोटा भी रहेगा, वास्तविक भी रहेगा, छोटा भी रहेगा, लेकिन उल्टा रहेगा, ठीक है। ये ऑप्शन सही है इसका। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को, बोला किसी व्यक्ति का, इसको मैं थोड़ा और, अ, कम कर देता हूँ। देखिए, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होती है। मान ले कोई व्यक्ति खड़ा है सामने, उसका हमें पूरा प्रतिबिंब चाहिए, तो उसके लिए हमें दर्पण कौन सा लेना होगा, ये पूछ रहा है क्वेश्चन में, समझ गए आप। तो क्या है, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होती है, व्यक्ति की ऊंचाई के बराबर होती है, व्यक्ति की ऊंचाई की एक चौथाई होती है, व्यक्ति की ऊंचाई की दोगुनी होती है, नहीं, व्यक्ति की ऊंचाई की आधी होती। अगर मान ले व्यक्ति सात फुट का है तो साढ़े तीन फुट का भी मिरर लेंगे तब भी उसमें व्यक्ति को अच्छे से दिखाई दे देगा, ठीक है, पूरी तरह से। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए, दंत विशेषज्ञ का शीशा होता है, जो डेंटिस्ट होते हैं उनके पास एक मिरर होता है जो आपके दांत में देखते हैं कि ये दांत में कैविटी है कि क्या है। होता क्या है, वो जब देखते हैं तो चीज़ें बहुत बड़ी-बड़ी दिखती हैं, ठीक है, पूरी एकदम बड़ी-बड़ी दिखने लगती है, अच्छे से क्लियर हो जाता है। तो ये किस लिए होता है, नरोत्तर शीशा होता है, नरोत्तर शीशा होता है, याद रखिएगा, ठीक है, नरोत्तर शीशा के वजह से देख पाते हैं। अब नरोत्तर शीशा याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अब बहुत लोग कहेंगे सर नरोत्तर शीशा होता क्या है। देखिए इसको बोलते हैं कनकेव मिरर बोलते हैं। क्या बोलते हैं ये नरोत्तर शीशा को कनकेव मिरर बोलते हैं, कनकेव मिरर, ठीक है। ये करता क्या, कनकेव मिरर का क्या काम है ये ध्यान रखिएगा, चीज़ों को फैलाने जरूरत पड़ती है ना उसको फैला देता है, डाइवर्जन का काम करता है नरोत्तर मिरर, तभी उसे चीज़ें हमें अच्छे से दिखाई देते हैं, ठीक है। अट्ठावन क्वेश्चन क्या है, पर्दे पर उत्तल लेंस, एक मिनट थोड़ा जूम आउट कर देते हैं। देखिए, पर्दे पर उत्तल लेंस द्वारा वस्तु की वास्तविक आकृति बनती है। यदि उत्तल लेंस के ऊपरी भाग को अपारदर्शी कागज से ढक दिया जाए तो छवि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, समझ रहे हैं। वस्तु के केवल निचले भाग की ही छवि प्राप्त होगी या वस्तु के सॉरी वस्तु के केवल ऊपरी भाग की ही छवि प्राप्त होगी या कोई भी छवि प्राप्त नहीं होगी। वस्तु की पूर्व छवि प्राप्त होगी परंतु इसकी तीव्रता कम हो जाएगी। देखिए वस्तु के, देखिए एक चीज़ ध्यान, ध्यान रखिएगा, अगर मान लो किसी उत्तल लेंस पर वस्तु की आकृति बनती, पर्दे पर उत्तल लेंस द्वारा वस्तु की वास्तविक आकृति बनती है, यदि उत्तल लेंस के ऊपरी भाग को, उत्तल लेंस का ऊपरी भाग है उसको अपारदर्शी मतलब ऐसी ओपेक कागज़ से मतलब ढक दिया जाए जिससे उसकी छवि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसकी छवि तो कम तो होगी, उसकी छवि की तीव्रता तो कम होगी, इतना हंड्रेड परसेंट श्योर है, लेकिन वस्तु की पूर्व छवि प्राप्त होगी परंतु इसकी तीव्रता कम हो जाएगी। याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
क्या बोल रहा है, स्वच्छ आकाश का नीला रंग किस कारण से दिखाई पड़ता है? देखिए स्वच्छ आकाश का जो रंग होता है नीला किस कारण से दिखाई देता है? कभी-कभी आप ये भी सुने होंगे कि समुद्र का जल नीला क्यों दिखाई देता है, ध्यान दीजिएगा, धरिएगा यहाँ पर प्रकाश का विखरण, प्रकाश का विखरण का मतलब होता है विकर्णन, विकर्णन का मतलब स्कैटरिंग। लाइट का जब प्रकाश, जो लाइट का स्कैटरिंग होता है जिसमें जो जिसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है वो ज़्यादा इधर उधर भटकता है, ठीक है। तो उसमें क्या है, सबसे कम वेवलेंथ किसकी होती है, ब्लू लाइट से होती है, ठीक है, वायलेट की होती है। तो जिसके वजह से ब्लू लाइट की सबसे कम होती है ये तरंग दैर्ध्य, जिसके वजह से बहुत इधर उधर बिखरता है, जिसके वजह से हमेशा हमें आकाश नीले रंग का दिखाई देता है। तो बी ऑप्शन आपका सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। समुद्र जल के नीला रंग होने का क्या कारण है? देखिए अभी आ गया क्वेश्चन ना, देखिए पानी द्वारा रोशनी का छितराव, समुद्र जल में अशुद्धि वस्तुओं द्वारा नीले रंग की रोशनी का अपवर्तन, या पानी द्वारा लाल रंग का अपवर्तन, समुद्र पानी में संपूर्ण आंतरिक परावर्तन किसके द्वारा होता है ये आपको बताना है, ठीक है। एक चीज़ याद रखिएगा, पानी द्वारा रोशनी का छितराव, स्कैटरिंग हो जाता है, चारों तरफ फैल जाता है, उसी की वजह से जो रोशनी का चारों तरफ फैलना यानी स्कैटरिंग होता है लाइट का, जिसकी वजह से हमें नीला रंग दिखाई देता है, ठीक। तो साठ का बी ऑप्शन सही है आपका। अगले क्वेश्चन पाते हैं, आ, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, क्या बोल रहा है, किसका सबसे अधिक अपवर्तनांक होता है? हीरे का होता है। अपवर्तनांक को बोलते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। होता क्या है कि जैसे ये देख रहे हैं, अब ये कोई मीडियम वन है, मीडियम टू है, अब मीडियम पर डिपेंड करेगा कि ये जो लाइट्स गिर रही है या ऐसे चली जाएगी या फिर ये जो लंब है परपेंडिकुलर के झुक जाएगी, समझ रहे हैं। तो फिलहाल के लिए आपका इकसठ का सी ऑप्शन सही है, अपवर्तनांक, अधिकतम अपवर्तनांक हीरे का है। चलिए अब क्वेश्चन ये बहुत अच्छा है, बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है, बार बार आता है एग्जाम में। तो देखिए लाल गुलाब को जब एक नीले फिल्टर, लाल गुलाब को जब एक नीले फिल्टर से देखा जाता है तो यह दिखाई पड़ता है। जब नीले फिल्टर से आप देखेंगे तो हमें कैसा दिखेगा लाल गुलाब, तो हमें ये काला दिखेगा। कैसा दिखेगा? काला, क्योंकि नीला फिल्टर केवल नीले रंग को ही फिल्टर पास करेगा, बाकी सभी रंग को नहीं जाने देगा। तभी हमें जो रंग हमें हमारे वापस रिफ्लेक्ट होके आता है वही चीज़ हमें दिखाई देती है। मान लेते हैं कि गुलाब है, हमें लाल दिख रहा है, लाल जो प्रकाश है वो वापस रिफ्लेक्ट होके आएगा तो वही हमें दिखाई देता है। हरा रंग आता है तो दिखाई देता है, जो चीज़ रिफ्लेक्ट होके आएगी वही चीज़ हमें दिखाई देती है। जब रिफ्लेक्शन होगा ही नहीं तो दिखेगा क्या, तो काला ऑप्शन होगा, डी ऑप्शन सही है इसका, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए आठ मिनट उन्नीस सेकंड लगते हैं, कहीं कहीं पर आठ मिनट बीस सेकंड भी दिया है, तो याद रखिएगा, तो ठीक है, या ठीक है, याद रखिएगा, सी ऑप्शन आपका सही है।
देखिए ऑप्टिकल फाइबर, ध्यान सुनिएगा इस क्वेश्चन को, पूछ रहा है कि ऑप्टिकल फाइबर के काम करने के पीछे निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक सिद्धांत उपयुक्त है। देखिए ऑप्टिकल फाइबर जो है किस प्रिंसिपल पर काम करता है, प्रकाश का कुल आंतरिक परिवर्तन या फिर देखिए total internal reflection, total internal reflection इसको बोलेंगे। सी ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है, जिसके ऊपर ये काम करता है ऑप्टिकल फाइबर। चलिए चौंसठ का सी ऑप्शन सही। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, किसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तरंग दैर्ध्य किसका अधिक होगा? तरंग दैर्ध्य मानी वेवलेंथ की बात कर रहे हैं, ठीक है। किसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगा हमें ये बताना है। हमने क्या पढ़ा था, एक चीज़ याद रखिएगा, विबग्योर। अब विबग्योर में आप ध्यान से देखिएगा, ये पहले नंबर पर आएगा, ठीक है, ये कुछ इस तरह होगा। अगर इसको ऐसे रखेंगे तो आ, सबसे पहले रेड होगा, वी सबसे ऊपर होगा। तो रेड जो है आपका वेवलेंथ सबसे अधिक है। किसका वेवलेंथ सबसे अधिक होगा? इसमें रेड है नहीं दिख रहा है, ऑरेंज है, ऑरेंज एंड नारंगी बिल्कुल सही, यानी डी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखिएगा, ठीक है। नारंगी के बाद आपका आएगा पीला, दूसरे नंबर पर पीला आएगा, तीसरे नंबर पर हरा आएगा, फिर चौथे नंबर पर आएगा ब्लू, ठीक है। सबसे अधिक वेवलेंथ किसकी है? रेड की है। चलिए, और नारंगी आएगा, ऑप्शन डी याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं, किस रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? ये तरंग दैर्ध्य की बात कर रहा है, सबसे कम होती है वो है आपका बैगनी। बैगनी प्रकाश है जिसकी तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ सबसे कम होती है, यानी छाछठ का ऑप्शन डी सही है। और एक कॉन्सेप्ट है जिसको मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा ताकि आप समझिए, ट्रिक भी समझिए, इसको ट्रिक मानिए या कॉन्सेप्ट मानिए, जो समझ में आए वो मान लीजिए। क्या है ये, आप हर जगह सुनने को मिलेगा आपको, विब, ठीक है, विबग्योर, इस चीज़ को याद करिएगा। वी मतलब होता है वायलेट, वायलेट होता है, वायलेट मतलब होता है बैगनी कलर, और इंडिगो, आई मतलब होता है इंडिगो, इंडिगो का मतलब होता है नील, जो नील की खेती करते थे पहले, नील बनती थी, नील वाला कलर। और बी का मतलब होता है नीला कलर, ब्लू बोलते हैं। और जी मतलब होता है ग्रीन, जिसको हरा बोलते हैं। और यहाँ पर देखिए, और येलो मतलब होता है पीला, जो आपको यहाँ दिख रहा है, ठीक। तो यहाँ क्वेश्चन सिंपल सा था कि वेवलेंथ सब सबसे कम किसकी होगी, बैगनी की होगी, याद हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं जो हम देखने वाले हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है वो ध्यान से देखिएगा, क्योंकि ये भी क्वेश्चन आपके लिए बहुत खास होने वाला है। निम्नलिखित में से किस में सर्वाधिक ऊर्जा होती है? ऊर्जा किस में होगी? आप कहेंगे सर सर्वाधिक ऊर्जा तो नीले प्रकाश में होगी। आप कहेंगे सर कैसे हम जानेंगे कि नीले प्रकाश में सर्वाधिक ऊर्जा होगी, कुछ तो इसका कॉन्सेप्ट होगा। हम कहेंगे बिल्कुल कॉन्सेप्ट है।
ई बराबर, याद रखिएगा हमेशा, ई बराबर होता है एच न्यू। और ये जो न्यू है, देखिए कहीं न्यू ऐसे लिखते हैं, इस न्यू को हम क्या बोलते हैं, फ्रिक्वेंसी भी लिखते हैं, और इस न्यू को कहीं कहीं एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। होता क्या है मैं आपको बता दूं कि जहां ई बराबर एच न्यू होता है, अगर जिसकी फ्रिक्वेंसी बढ़ गई, ठीक है, एक कॉन्सेप्ट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा फ्रिक्वेंसी एन, एक मिनट, ये ई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा न्यू से। अगर न्यू की न्यू बढ़ा तो याद रखिएगा जब न्यू बढ़ेगा तो आपकी ऊर्जा भी बढ़ेगी, एनर्जी भी बढ़ेगी, और जिसके वजह से ऊर्जा बढ़ने का चांस कब होगा, भी बराबर होता है एन लैम्डा, ठीक है। और लैम्डा और एन में भी रिलेशन हम देख सकते हैं कैसे, आइए आपको मैं बता दूं, कुछ इस तरह भी कर सकते हैं आप। मान लेते हैं lambda inversely proportional to one by frequency, ऐसे कुछ मान लीजिए। अगर वेवलेंथ बढ़ा तो इसकी फ्रिक्वेंसी हंड्रेड परसेंट मान लीजिए कि कम होगी, और जिसकी फ्रिक्वेंसी कम होती है समझ जाइए कि उसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। मतलब वेवलेंथ का मतलब क्या है, कुछ ऐसे मानिए कि मान लीजिए ये कुछ वेवलेंथ है और कुछ ये वेवलेंथ है, कुछ ये वेवलेंथ है, कुछ ये वेवलेंथ है। अब इस वेवलेंथ को देखकर बताइए, ये वेवलेंथ मैं मान लेता हूँ, मानने के लिए बता रहा हूँ। अब ये जिस समय बहुत ज़्यादा लगेगा ट्रेवल करने में, फिर यहाँ जाएगा, फिर ये उससे कम समय लेगा, ये उससे कम लेगा, ये उससे कम लेगा। जो सबसे कम समय ले रहा है वही है उसकी फ्रिक्वेंसी। यानी आपको एक सेकंड में जितने झापड़ खींच के मार दिया जाए किसी व्यक्ति को, एक सेकंड में जितने थप्पड़ मार दिया जाए, वही उसकी होती है फ्रिक्वेंसी। याद करने के लिए बता रहा हूँ, पर्सनली मत लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए समझ गया, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो इसका आंसर क्या उनको कौन सा होगा, इसका आंसर होगा ए सही होगा, नीला प्रकाश। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि निम्न में से, ठीक है, निम्नलिखित में प्रकाश का कौन सा रंग शून्य, एक मिनट इसको थोड़ा जूम आउट जूम आउट कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से दिख जाए। देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन, निम्न में से प्रकाश का कौन सा रंग शून्य या वायु के अतिरिक्त एक माध्यम में सबसे तेज गमन करता है। देखिए तेज वही कर पाएगा जिसमें क्या होगा, वेलोसिटी ज़्यादा होगी। वेलोसिटी ज़्यादा कब होगी, जब उसका वेवलेंथ ज़्यादा होगा। जिसका वेवलेंथ होगा बहुत दूर तक ट्रेवल करेगा और बहुत दूर तक हमें दिखाई भी देगा। तो वो कौन सा है, लाल, लाल कलर। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए बच्चे बहुत गलत करते हैं तो इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा। क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में प्रकाश का कौन सा रंग शून्य या वायु के अतिरिक्त एक माध्यम में सबसे अधिक, सबसे अधिक या सबसे तेज गमन करता है, वो है लाल कलर, ठीक है। तो क्या ऑप्शन सही होगा इसका, लाल कलर होगा, याद रखिएगा। चलिए और एक चीज़ मैं बता दूं, जो लोग पहली बार इस चैनल पर जुड़ रहे हैं तो वो बहुत ध्यान सुनिएगा कि आप आपकी जो क्लासेस है वो ऑलरेडी तो चली रही है, बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनके क्वेश्चंस होते हैं, किसी टॉपिक्स का डाउट्स हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स छोड़ दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं physics की क्लासेस, आप चाहते हैं कि physics की क्लास में पर्सनली लाऊं जिसमें केवल कॉन्सेप्ट बताऊं, तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। दूसरी चीज़, आप ये भी कमेंट्स करिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और वीडियो में क्या आप और चाहते हैं, वो सजेशन आप दे सकते हैं एज ए फीडबैक। और अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ और अपने शुभचिंतकों के साथ। और कोशिश करिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, ये सारे जो हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं, इसको लगा डालिए और साथ में आप टेस्ट जरूर दीजिए, मॉक टेस्ट हमेशा देते करिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का टेस्ट दे देंगे तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपके ninety plus marks UPSSSC PET, चाहे आपका पेट हो चाहे कोई भी एग्जाम हो, क्योंकि ये जो जनरल साइंस है ये किसी की जाति धर्म नहीं होती है, ठीक है। physics केमिस्ट्री बायो का कोई जाति धर्म नहीं होता है कि मान लें कि UPSSSC PET में पूछा तो अगले में नहीं पूछेगा, भाई ये रेलवे में पूछ सकता है या फिर बीपीएससी में पूछ सकता है, कहीं भी क्वेश्चन पूछ सकता है। क्वेश्चन हर जगह पूछे जा सकते हैं। बस आप मेंटेलिटी ये रखिए कि अगर आप physics के क्वेश्चन आपके आ रहे हैं, अगर आपके सामने physics के क्वेश्चन रख दिए जाएँ तो सारे क्वेश्चन आपसे बनने चाहिए, बस समझ गए आप। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर मेरे सामने क्वेश्चन आया तो उस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करने में सक्षम होना चाहिए, होना चाहूँ, बस यही उद्देश्य है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।